हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपको स्मार्ट सेल्फ स्टडी में। आज हम पढ़ेंगे rajasthan livestock status 2019। देखिए, rajasthan की पशुधन जनगणना जो 2019 में हुई थी, भारत लेवल पर जो होती है उसको स्टेट के ही जो Animal Husbandry Departments है वो करते हैं। ये डिटेल हम आगे देखेंगे और इसलिए rajasthan से रिलेटेड जो भी फैक्ट्स हैं इसके वो हम नोट करेंगे। ये एग्जाम्स में काफ़ी पूछे जाते हैं। चलिए देखते हैं। तो इसको कौन बनाता है जनगणना को? इसकी फंडिंग एक्चुअली करता है भारत सरकार का मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्रालय। इसका एक डिपार्टमेंट है Animal Husbandry और Dairying वाला, ये इसको टास्क दिया गया है, इसको काम दिया है, इसको फंडिंग दी है। ये फंडिंग इशू करता है कि इसको राज्य के जो Animal Husbandry और Dairying डिपार्टमेंट होते हैं उनको पैसा ये इशू करता है। तो बनाता कौन है? पहली बार census 1919 में हुआ। उसके बाद में इसको ये अभी टास्क क्या है, स्टेट के ही अगर आप फील्ड में काम काम करता है, फील्ड में सारी रीडिंग्स ली जाती हैं, फील्ड में सारे आइडेंटिफिकेशन किया जाता है, फोटोज़ लिए जाते हैं, जो भी आइडेंटिफिकेशन मार्क्स नोट किए जाते हैं, ब्रीड नोट की जाती है। तो ये कौन करता है? ये सारा स्टेट के ही Animal Husbandry डिपार्टमेंट करते हैं। कंट्रोल पूरा रहता है सेंटर के मिनिस्ट्री ऑफ फिशरीज, Dairying और Animal Husbandry का थ्रू इट्स डिपार्टमेंट। 19 census अब तक हो चुके हैं, ये 20वां census है, नाइनटीन्थ वाज इन 2012। इसमें मैं पढ़ के बता देता हूँ कि enumeration was done in rural villages and urban wards. Rural villages, urban ward दोनों को कवर किया गया। बहुत सारी species of animal, cattle, buffalo, mithun, yak, sheep, goat, सुअर और घोड़े, खच्चर, गधे, ऊँट, डॉग्स, रैबिट्स और एलिफेंट्स पे किया गया। इसके साथ साथ poultry बर्ड्स का भी दिया गया, fowl, duck, emu, turkey, quail या अदर poultry बर्ड्स, चिकन वगैरह, इन सब का किया गया। ठीक है, और इनको household प्लस institutions जहाँ पाले जाते हैं, इंस्टीट्यूशनल इनको पाला जाता है, household में पाला जाता है, सबकी काउंटिंग की गई। और livestock के साथ साथ, अ, poultry बर्ड्स का भी काउंटिंग हुई according to their breeds. Breeds मतलब जैसा उनकी जेनेटिकली उनकी किस्म है उसको कौन डिसाइड करता है? N B A G R, National Bureau of Animal Genetic Resources, ये करनाल में है। इसके अनुसार इन्होंने इसके इंस्ट्रक्शन के अनुसार आइडेंटिफाई किया। कुछ और भी चीज़ें कलेक्ट की गई जैसे सोशियो इकोनॉमिक कैरेक्टरिस्टिक्स, मतलब यहाँ की सामाजिक और आर्थिक जो, अ, उनकी जो स्थिति थी वो भी नोट की गई कि कितना पढ़ा लिखा है उस household का मालिक, ऑक्यूपेशन क्या है उसका जिसके पास मवेशी है, मवेशी के, अ, साथ में कितनी ज़मीन है, क्या नौकरी है, क्या एनुअल इनकम है, क्या फाइनेंशियल सपोर्ट लिया, लोन लिया है, क्या लिया है, कितना ज्ञान है, इस तरह की। ये भी ज़रूरी है क्योंकि जानवर जो है उसको पालने वाला इंसान है, उसकी स्थिति की भी जानकारी होगी तभी सरकार कोई एग्जैक्ट प्लान बना पाएगी इन सब लोगों की मदद का या इन सब पशुधनों की बेटरमेंट का। तो अब देखिए भारत की, अ, ग्रॉस वैल्यू एडेड में करीब 4.1 हिस्सा जो है वो पशुपालन और इससे रिलेटेड एक्टिविटीज़ का ही है, और milk इंडस्ट्री तो पूरी इस पर डिपेंडेंट है। तो इसलिए ये भी एक इंपॉर्टेंट सेक्टर है इकोनॉमी का। गवर्नमेंट को पॉलिसीज़ बनाने के लिए ऐसा सर्वे चाहिए होता है।
डेटा के ऊपर चलते सीधा 536.76 मिलियन, एक मिलियन में 10 लाख होते हैं तो rural में 95.78 ये इस डेटा का पचानवे प्रतिशत rural इलाके का है और चार पॉइंट दो दो प्रतिशत urban इलाके का मतलब शहरी इलाकों में नेचुरली पशुपालन कम देखा जाता है, जगह कम है, चारागाह कम है, छोटी जगह है, इसलिए जानवर कम देखे जाते हैं। इंक्रीज इन इंक्रीज फ्रॉम 2012 2012 से करीब 4.8 परसेंट बढ़ा है, 4.8 परसेंट बढ़ गया है। और डेटा कलेक्टेड में देखें तो बोवाइन जो है, कैटल, दूध देने वाले कैटल हैं, कैटल हो गया, गौवंश हो गए या बफेलो हो गई, मिथुन याक का 309.76 मिलियन, तीन सौ तीन दशमलव सात छः मिलियन इसका टोटल पॉपुलेशन है, जिसमें से 1.3 परसेंट की इंक्रीज हुई है। अब बाइफाकेट करें, उनको तोड़ें आपस में, तो बफेलो की 193.46 मिलियन और 1.3 परसेंट इंक्रीज, गोट का 10 परसेंट इंक्रीज के साथ एक सौ अड़तालीस पॉइंट एट मिलियन था, शीप का 74.26 चौदह परसेंट इंक्रीज, मिथुन का 3.9 लैक्स 29.5 परसेंट इंक्रीज हुआ इनका। याक्स का बहुत डिसअपॉइंटिंग है कि minus twenty four point nine percent decrease हुआ। म्यूल्स एटी फोर थाउजेंड थे, माइनस होकर fifty seven point one decrease हो गया। देखिए ये ट्रांसपोर्टेशन वाले जो जानवर थे इनका युग खत्म हो चुका है। अब फास्ट मीडिया आ गया, फास्ट मोड आ गया, तो ये पहाड़ी इलाकों में कहीं कहीं या वैष्णो देवी आदि स्थानों पर इनका ज़्यादा यूज़ है, बाकी नॉर्मल प्लेन इलाकों से बिल्कुल हट चुके हैं। डोंकीज़ का भी यही हाल है, sixty one point two percent decrease हो गया। देखिए एक जानवर कभी बहुत इंपॉर्टेंट था भोजन होने के लिए, अब इसका कोई वजूद नहीं रह जाएगा ऐसा लग रहा है। कैमल ढाई लाख हैं, ये भी इसकी भी कुछ ऐसी स्थिति है। एक समय होता था जब डेजर्ट पार करने के लिए आपको बिना ऊँट के कुछ नहीं होता था। poultry जो है और जो poultry का टोटल काउंट है fifty one point eight one million, जो चिड़िया है poultry वाली चिड़िया, poultry बर्ड्स, और 16.8 परसेंट का पॉजिटिव इंक्रीज है। टोटल livestock की बात करें, मैप के अनुसार देखें तो पहला उत्तर प्रदेश है जिसके पास करीब करीब अड़सठ मिलियन है। ये पिछले साल से हालांकि 1.02 परसेंट कम है। सेकंड rajasthan है 56.8 मिलियन 2019 में, और ये पिछले साल से करीब करीब 1.6 परसेंट कम है। poultry की बात करें तो rajasthan का स्थान सत्रहवां है, आंध्र प्रदेश का दूसरा है, तमिलनाडु का पहला स्थान है जिसके पास one two zero point eight million poultry है, और, और आंध्र प्रदेश के पास में 107.9 मिलियन है। rajasthan का सत्रहवां स्थान है। कैटल की बात करें तो rajasthan का छठा स्थान है, यूपी का दूसरा स्थान है और वेस्ट बंगाल का पहला स्थान है। डेटा ये दिया गया है 19.1 मिलियन बंगाल के पास, 19.0 मिलियन यूपी के पास, यूपी में डिक्रीज हुआ है, बंगाल में इंक्रीज हुआ है पिछले साल से, rajasthan में भी इंक्रीज हुआ है।
बफेलो की बात करें तो one one zero nine point eight five million है टोटल। यूपी के पास पहला स्थान है, तैंतीस पॉइंट जीरो और सात पॉइंट एट की ग्रोथ से बढ़ा है। इसी के साथ rajasthan सेकंड रहा है जिसकी growth five point five three percent है रही है और 2019 में तेरह पॉइंट सात मिलियन इसका टोटल काउंटिंग रहा है। शीप का भी कुछ ऐसा ही rajasthan में चौथा स्थान है, nine point seven point nine million, क्योंकि साढ़े बारह परसेंट से भी ज़्यादा तेरह के आसपास डिक्रीज हुई है। तेलंगाना में forty five point forty eight point five one percent की ग्रोथ है, nineteen point one million count किया गया है। Seven point six million Andhra Pradesh का तीस पॉइंट जीरो जीरो ग्रोथ हुई है। गोट का देखें तो rajasthan में पहला स्थान है जिसमें से minus three point eight one के लॉस ग्रोथ है 2012 से, लेकिन हेल्दी डाटा है कि 20.8 मिलियन गोट्स यहाँ पर हैं rajasthan में। वेस्ट बंगाल सेकंड वर्स्ट, जो इनका सेकंड रहे हैं और इसका 2019 का one sixteen point three million total increase रहा है और forty one point one nine percent का ग्रोथ रहा है। तो overall rajasthan first, West Bengal second. Pig का कोई डाटा नहीं है मेरे पास में, मैंने लिया नहीं, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। तो पहला असम है, दूसरा झारखंड है। कैमल्स का देखें तो rajasthan में 3.26 लाख कैमल थे, अभी 2.13 घटकर रह गए, माइनस चौंतीस पॉइंट सिक्स परसेंट का भयानक ग्रोथ डाउन देखा गया, negative growth. Gujarat of course second है क्योंकि एक ही जैसा इन्वायरमेंट है। हॉर्स एंड पॉनीज का भी यही है कि rajasthan में तीसरा स्थान है, लेकिन काफ़ी डिक्रीज हो गया है, दस पॉइंट एट फाइव की ग्रोथ से पॉट्स एंड पॉनीज डाउन हो गए हैं। rajasthan में पहला स्थान डोंकीज का है, लेकिन इसमें भी इकहत्तर पॉइंट तीन वन परसेंट की भयानक ग्रोथ डाउन हुई है। तो ये था एक सेंसस का डाटा, इसको याद कर लीजिए, एग्जाम में सीधा पूछा जाता है। <clears throat> और रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। थैंक यू, टेक केयर, नमस्कार।